ये है पी दो सौ अठासी की कट्टी है वो जिसने दूध दिया था उन्नीस एक सौ इकतीस ग्राम। ये आ गई जो अपनी कटरीना ने दूध तोला था।
कटरीना,
हाँ, उसकी पिछले ब्याह की Katdi.
ठीक है।
ये जो मैंने सेल कर दी थी आंध्रा, ये उसकी Katdi है।
हाँ।
स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल गुजरात डेयरी फार्म पे। आज की वीडियो हम लेके आए हैं अपने ही डेयरी फार्म से मुर्रा नस्ल की तीन Katdi. जैसा कि हमने लास्ट वीडियो में भी आपको बताया था कि हमने परचेज़ की है पवित्र गिल सर के फार्म से, जो कि अभी हमारे फार्म पे आ चुकी है। तो उनसे जुड़ी पूरी डिटेल आपको इस वीडियो में दी जाएगी। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सामने आप देख पा रहे हैं Pc574 की कटिया, Hldb bull Pc574 की ये कटिया है। बात करें उसकी मदर लाइन की तो उसकी माँ ने फर्स्ट लैक्टेशन में 19 किलो 131 ग्राम Hldb में रिकॉर्ड कराया है। और उसके माँ के फादर की बात करें तो वो भी अच्छी ब्लड लाइन से है, Hldb का ही बुल है। P288 की वो जोटी है। तो कुल मिला के अच्छी ब्लड लाइन है, अच्छी उम्मीद है इस कटिया से। पवित्र सर के फार्म पे ही ये हिट में आई थी, तो उसे टीका रखाया था HSB के बुल बेताब का, जो कि अच्छी ब्लड लाइन से है। उससे उसे गाभिन कराया है। एक से डेढ़ महीने की गाभिन है ये, कंफर्म चेक पास तो नहीं कह सकते। डॉटर ऑफ एम चार सौ छियासठ, ये एक और कटिया है जो कि पवित्र सर के फार्म से आई है। Hldb के बुल एम चार सौ छियासठ की ये कटिया है। उसके मदर मिल्क की बात करें तो 25 प्लस कटरीना नाम की एक जोटी हुआ करती थी पवित्र सर के फार्म पे, ये उसकी कटिया है। बीच में थोड़ी सी बीमार हो गई थी, पवित्र सर ने बताया। इसे नवाब बुल से गाभिन कराया था जो कि HSB सीमेन बैंक से है, लेकिन ये आने से एक दो दिन पहले वापस से हीट में आ गई। तो थोड़ा और उसे तैयार करेंगे, उसके बाद में फिर कोई अच्छे सीमन का इस पर इस्तेमाल करेंगे। ये भी पवित्र सर के फार्म से ही आई है। HSB के बुल नवाब से इसको गाभिन कराया है। ये भी तकरीबन उसके साथ की है, एक से डेढ़ महीने की गाभिन है। और बात करें इसके माँ की मदर मिल्क की तो 21 किलो दूध उसकी माँ ने फर्स्ट लैक्टेशन में रिकॉर्ड कराया है। फादर की बात करें तो फादर का पवित्र सर ने बताया कि हमें नहीं पता, और हम भी आपको यही बताते कि इसके फादर का हमें भी आइडिया नहीं है। जो बात है वो आपके सामने सुष्ट स्पष्ट रखी जाएगी। हमारे फार्म पे मेहसाणा नस्ल की जोटियां भी आपको देखने को मिलेगी, जो कि कुछ प्योर है, कुछ मिक्स है, जिन पे GLDB के अच्छे बुलों का सीमन यूज़ करके हम एक अच्छी नस्ल तैयार कर रहे हैं। ये एक छोटा सा प्रयास है, एक छोटी सी कोशिश है।
कि अच्छी नस्ल हमारे farm पे हो, मेहसाणा, मुर्रा, और आने वाले टाइम में हम आपको बन्नी नस्ल जो कि एक और हमारी गुजरात कच्छ की नस्ल है, उसकी कुछ कटिया भी आपको देखने को मिलेगी। अभी बात चल रही है, आने वाले टाइम में जब हमारे farm पे वो आ जाएगी उनकी भी एक वीडियो इसी तरह पूरी डिटेल के साथ आपको बताई जाएगी। मेहसाणा नस्ल, बन्नी नस्ल और मुर्रा नस्ल, इस पे हम काम कर रहे हैं। अच्छे बुलों का सीमन यूज़ करके एक अच्छी नस्ल और एक अच्छी ब्रीड तैयार करना, यही हमारा एक छोटा सा प्रयास है और इनसे जुड़ी पूरी जानकारी आपको दी जाएगी। ब्रीडिंग के साथ साथ डेयरी का भी काम है हमारा। कुछ नए पशु हमने अपनी डेयरी के लिए ऐड किए थे, तो पुराने जो शेड था उसमें पशुओं के लिए जगह थोड़ी कम हो रही थी, इस वजह से हमने अपने ही farm पे एक और नया शेड तैयार किया है। सामने आप देख ही पा रहे होंगे कि साथ साथ उसका भी काम चल ही रहा है, तो ये दोनों काम इकट्ठा कर रहे हैं हम। साइज़ की बात करें तो ये तकरीबन सत्तर बाई चालीस का है। टोटल पंद्रह सोलह पशु आ जाएंगे इसमें। अभी आठ पशु हमने ऐड किए हैं, आने वाले समय में और पशु हम लेके आएंगे। साथ में कच्चे की व्यवस्था भी की हुई है हमने पशु के लिए, यहाँ पानी की व्यवस्था की हुई है। हमने अपनी मेहसाणा नस्ल की जोटियों पे GLDB के अच्छे बुलों का सीमन इस्तेमाल किया है। आने वाले टाइम में हम उसका रिजल्ट भी आपके सामने लेके आएंगे। आप भी अपने पशुओं पे अच्छे बुलों का सीमन इस्तेमाल करें और अच्छी नस्ल अपने घर पे तैयार करें। वीडियो के एंड तक बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद। वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।